नमस्ते फ्रेंड्स, मेरे छोटे से चैनल में आपका बहुत बड़ा स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। तो आज का वीडियो हमारा होने वाला है इंजन बे को धोने के लिए, ठीक है। तो आपके मन में काफ़ी डाउट्स आते हैं कि क्या मैं अपने इंजन के ऊपर पानी फेंक सकता हूँ, उससे कोई नुकसान तो नहीं होने वाला है, राइट। तो अगर मुझे पानी से धोना है तो मैं कैसे धोऊं, राइट। तो जितने भी आपके मन में सवाल हैं उन सभी सवालों का मैं जवाब देने वाला हूं। प्लस आपको प्रैक्टिकली ये सारा मैं करके दिखाने वाला हूं कि कैसे आप घर पे बिना प्रेशर वॉशर के, बिना किसी चीज़ के, खाली एक बाल्टी से अपने पूरे इंजन बे को अच्छे तरीके से धो सकते हैं, राइट, और सेफ तरीके से। सबसे मेन चीज़ ये है कि इंजन हमारा गाड़ी का मेन पार्ट होता है और उसी में सारी जान बसी होती है और उसको सेफली धोना बहुत ही ज़रूरी है, राइट। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मेरे चैनल को यार सब्सक्राइब जो आपने किया ना उसके लिए तो बहुत बहुत धन्यवाद, राइट। तो अभी आप देखेंगे सबसे बड़े तो पहले हमारे मन में ये डाउट आता है कि कोई फॉल्ट तो नहीं आ जाएगा मेरे इंजन में धोने के कारण। तो फॉल्ट आता है करंट के कारण, राइट। तो करंट अगर गाड़ी में होगा ही नहीं तो फॉल्ट आएगा ही नहीं, राइट। तो सबसे पहले तो काम करो, आप बैटरी अपनी निकाल दो, ठीक है। और अगर आप बैटरी नहीं निकाल पाते तो काइंडली दोनों टर्मिनल अगर आप निकाल देंगे अपने तब भी अच्छा रहेगा। अगर बैटरी आपको नहीं निकालनी है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, और अगर बैटरी निकाल सकते हैं तो इससे बढ़िया तो कुछ हो ही नहीं सकता, क्योंकि बैटरी के नीचे मैं आपको दिखाता हूँ कि कितना ज़बरदस्त जो है वो झमेला होता है, ठीक है, कितना खतरनाक, वहाँ क्लीनिंग कितनी ज़रूरी होती है। तो बैटरी और बैटरी टर्मिनल निकालने के लिए आपको 10 नंबर का स्पैनर चाहिए, ठीक है। और उसके बाद में ये पार्ट खुल जाएगा और बैटरी को हल्का सा टिल्ट कीजिए, ठीक है, सीधा नहीं उठाना है इसको, हल्का सा टिल्ट करके उसके बाद में बैटरी आपकी आराम से बाहर आ जाएगी। आपको बैटरी एक सेफ जगह पे रखनी है जहाँ पे कि ये स्पार्क ना पकड़े और जलने का खतरा ना हो, ठीक है। ये बहुत जल्दी एक्सप्लोड कर जाती है। अभी आप देखेंगे ये ट्रे थी और इस प्लास्टिक ट्रे के नीचे देख रहे हैं कितना ज़बरदस्त जंग पकड़ गया है, ठीक है। तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि जहाँ पे भी पानी हल्का फुल्का भी इकट्ठा होता है और मिट्टी रह जाती है वहाँ जंग पकड़ना शुरू कर देता है और इसका नमूना आप एक ही देख लीजिए, ठीक है। तो अभी अपने को धोना है पूरा इंजन, पर उससे पहले करना क्या है, अपने को इंजन सेव करना है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे इलेक्ट्रिकल पार्ट्स हैं जो कि शॉर्ट के कारण ख़राब हो सकते हैं या फिर पानी अंदर जाने के कारण ख़राब हो सकते हैं। तो आपको ये पॉलीथीन यूज़ करना है इनको ढकने के लिए, ठीक है। जैसे हमारा ईसीयू हो गया, फिर हमारी थ्रोटल बॉडी हो गई, ठीक है। थ्रोटल बॉडी के बाद में आप देखेंगे अल्टरनेटर, बहुत ज़रूरी चीज़ है अल्टरनेटर को ढकना, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे स्पार्क प्लग लग रखे हैं इसके अंदर में और उसके ऊपर लग रखी है कॉइल्स, ठीक है। तो ये कॉइल्स को ढकना बड़ा ज़रूरी है, यहाँ पे पानी अगर एकोमुलेट हो जाता है तब भी दिक्कत हो जाती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अपने को प्रोटेक्ट करनी है। उसके बाद में कुछ सेंसर हो गए, ठीक है। ये वाला सेंसर है, एक सेंसर उसके पीछे में लगा हुआ है फिल्टर के नीचे। तो जितना भी इलेक्ट्रिकल चीज़ें हैं वो पहले ढक लेनी है। उसके बाद में आपको करनी है ड्राई क्लीनिंग। एक कपड़ा ले लीजिए, अगर आपके पास में ब्रश है, ठीक है, कोई भी सॉफ्ट जैसे पेंट वाला ब्रश होता है ना, अगर पेंट ब्रश है तो पेंट ब्रश से पहले सूखे इंजन पे अच्छे से जो मिट्टी है ना उसको निकाल लीजिए।
अगर उससे आप मिट्टी पहले ही साफ़ कर लेंगे तब तो आपका मतलब ये समझ लो फिफ्टी परसेंट काम तो पहले ही हो जाएगा। मेरे पास अभी ब्रश था नहीं और लॉकडाउन के कारण मैं ख़रीद नहीं पा रहा हूँ, इसलिए मुझे कपड़े से ही काम चलाना पड़ रहा है। तो बेटर है कि आप जितनी अच्छी तरह से इसकी सफाई कर लेंगे, मतलब ड्राई क्लीनिंग अपने इंजन की कर लेंगे, उतना ज़्यादा आपको फ़ायदा होने वाला है बाद में, ठीक है। तो ये ड्राई क्लीनिंग करना बड़ा ज़रूरी है। उसका दो फ़ायदे होते हैं। सबसे पहले तो अपने को पता लग जाता है कि कहाँ कहाँ पे मेरा कोई दिक्कत तो नहीं है, या फिर मुझे कहाँ पे अपने पार्ट्स बचाने हैं, ठीक है, क्या चीज़ अपने को ढकनी है। अब बात आती है अपने पार्ट्स को कवर करने की पॉलीथिन से, ठीक है। तो पॉलीथिन ये उल्टा करके लगाना है, ठीक है, सीधा करके नहीं निकाल लगाना है, सो दैट कि अगर पानी गिरे ऊपर तो नीचे मतलब स्प्लिट हो जाए, ठीक है, वहाँ पे इकट्ठा ना हो पानी। तो ये ई सी यू है मेरा, अभी ई सी यू को अच्छे से मैंने ढक दिया है, ठीक है, सबसे ज़रूरी पार्ट है अपनी गाड़ी में। उसके बाद में अपना जो वाइपर मोटर वगैरह आती है, जितने भी मतलब इलेक्ट्रिकल पार्ट्स आते हैं, फ्यूज़ बॉक्स हो गया, ठीक है, थ्रोटल बॉडी हो गई, थ्रोटल बॉडी के नीचे अपनी इग्निशन कॉइल हो गई, इसके ऊपर तो खैर बगल में तो कवर लगा है, पर एक एक कॉइल जो थी अपनी ढकना ज़रूरी है। नीचे एक सेंसर लगा है यहाँ पे, उसके बारे में बताऊँगा कौन सा सेंसर है, वो ढकना ज़रूरी है। अल्टरनेटर मैंने अभी पॉलीथीन से कवर कर दिया है। तो उसके बाद में ये मेरे फ्यूल इंजेक्टर्स हो गए, फ्यूल रेल जितनी भी थी इंजेक्टर सारे मैंने पॉलीथीन से कवर कर दिए। मतलब कहने का मेरा गाड़ी को मैं जितना मर्जी पानी फेंकूँ मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, सारी इंजन जो है ना मेरा, वो मेन मेरा इंजन सेफ हो गया, ठीक है। अभी यहाँ पानी फेंकने से कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद में आप फ्रेश वाटर लीजिए और पानी फेंकना थोड़ा थोड़ा करके, जग में थोड़ा सा भरिए, ठीक है, उसके बाद में पानी ऊपर फेंकिए। अपने को खाली इंजन गीला करना है, ठीक है, हल्का हल्का गीला करना है, सो दैट कि अब जब हम कपड़ा मारेंगे तो हल्का हल्का वहाँ पे गीला होने से जो मिट्टी है ना वो आसानी से निकल आए, ठीक है, जो फंसी पड़ी है साथ में। मेनली इंजन आपके मन में आ रहा होगा हम धोते क्यों हैं, तो सबसे बड़ा ज़रूरी जो काम होता है ना इंजन में धोने का, वो ये होता है कि अगर गलती से कोई लीकेज है, जैसे ऑयल स्पिल वगैरह अगर वहाँ पे हो रहा है, तो उसका अपने को पता लग जाए। अब इतना करने के बाद में आप थोड़ा सा पानी लीजिए, उसमें हल्का सा शैम्पू डालिए, शैम्पू लगा के उसमें झाग उसका बना लीजिए और एक कपड़ा लेके उस कपड़े को अच्छे से इसमें भिगोइए, ठीक है। भिगोने के बाद में आप अपने इंजन पे पूरा जो है उसको अच्छे से रब कर दीजिए, ठीक है। जितना भी डर्ट है ना, आपको सारी डर्ट वहाँ से निकालनी है, ठीक है। तो ये शैम्पू वाला जो फार्मूला है ना यार, बहुत बढ़िया है, ठीक है। जो आप फोम यूज़ करते हैं ना, जो वॉशिंग सेंटर वगैरह में जाते हैं, वो यही चीज़ है, कोई मतलब बहुत वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ नहीं है, ठीक है। हाथ से करने का फ़ायदा ये होता है कि आप जितने भी नॉन रीचेबल स्पॉट्स होते हैं जहाँ पे आपका जो फॉर्म है ना वो जा नहीं पाता है, मतलब सही से मैं बताऊँ सच में तो यार मैं पर्सनली ये मानता हूँ कि जो अपने हाथ से हम काम कर पाते हैं ना, ठीक है, वो बाकी मशीनरी वगैरह से नहीं हो पाता है, ठीक है। हैंडमेड चीज़ें, हैंडलूम जो है ना, वो इसीलिए अपने को ज़्यादा पसंद होते हैं, ठीक है, उसमें सफाई होती है। तो जितने भी आपको जो भी चीज़ जगह दिखाई दे रही है, इलेक्ट्रिकल पार्ट्स छोड़ के, ठीक है, सॉकेट्स वगैरह पे नहीं लगाना है। ये स्पेशली यार ये बैटरी वाला तो पक्का क्लीन कर लीजिएगा। देख रहे हैं कितना रस्ट लगा था यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद में नीचे आप देखेंगे आपका हाथ नहीं जाएगा, तो क्या कीजिए, फ़िल्टर आप निकाल लीजिए बाहर, ठीक है। पर याद रखना जो थ्रॉटल बॉडी है उसके जो थ्रॉटल प्लेट है वहाँ पे बिल्कुल भी कपड़ा वपड़ा नहीं मारना है, ठीक है, उसको गीला नहीं करना है, वहाँ पे पानी नहीं लगना चाहिए, ठीक है।
तो ये खाली मैं जगह बनाने के लिए ही अपनी फ़िल्टर हाउसिंग निकाली है, सो दैट कि थोड़ी जगह बन जाए और यहाँ पे मेरा हाथ आसानी से चला जाए, ठीक है। तो जितनी भी जगह मेरे को दिखाई दे रही है, जहाँ पे भी छोटा मोटा पार्ट भी मुझे दिखाई दे रहा है, वहाँ पे अच्छे से क्लीनिंग करनी है। जितनी भी डस्ट है, मिट्टी देखना भी कितनी ज़बरदस्त निकलेगी, ठीक है। तो उसको अच्छे से रब करके क्लीन करना है। और अपना जो शॉकर्स हो गए, शॉकर के ऊपर में, ठीक है, और साइड में जहाँ जहाँ आपको स्पेस दिखाई देगा, सारा आपको अच्छे से साफ़ करना है, पहले शैम्पू वाले ही कपड़े से, ठीक है। कपड़े से कीजिए, जितनी भी अपनी हॉर्स पाइप्स वगैरह हो गई, ऊपर स्नॉर्कल हो गया, साइड में ये मेरे माउंट, इंजन माउंट हो गया, ठीक है। ऑलरेडी पार्ट्स के तो खैर आपको नाम मैंने बता ही रखे हैं, ठीक है। तो सारा अच्छे से ये क्लीन करना है, बहुत ज़बरदस्त क्लीनिंग होने वाली है, आप बहुत सेटिस्फाई हो जाओगे, ठीक है। लॉकडाउन में घर बैठे ही आप आराम से ये क्लीनिंग कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो मेनली आपको ख्याल ये रखना है कि जो मेन पार्ट्स थे वो तो अपने कवर कर ही दिए हैं हमने पॉलीथीन लगा के। उसके बाद में भी जो सेंसर्स वगैरह है ना, जैसे अभी ऑक्सीजन सेंसर है, खैर इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, मैं आपको बता दूँ ये एकदम वाटरप्रूफ टाइप ही रहते हैं, कोई ख़ास फ़र्क नहीं इन पे पड़ता। आपने देखा होगा सर्विस सेंटर में तो वो सीधा स्प्रे ही मार देते हैं यार ऊपर, ठीक है। तो फिर भी गाड़ी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, खाली इतना ध्यान रखना है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं करनी है बाद में, ठीक है। तो इतना करने के बाद में अपने को क्या करना है, फिर दोबारा पानी से इसको अच्छे से धोना है, ठीक है। जितना भी शैम्पू हमने लगा रखा है ना, वो सारा अपने को निकालना है अभी, ठीक है। और जो भी पार्ट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, अच्छे से पानी वहाँ पे फेंकना है, सो दैट कि शैम्पू जमा ना रह जाए वहाँ पे, <clears throat> ठीक है। नहीं तो वो साफ़ करने की बजाय गंदा कर देगा। तो अच्छे से मैं पानी मार देता हूँ, खुले दिल से मारिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई परेशानी नहीं होने वाली है। खाली इतना याद रखिएगा कि ये मतलब जमा ना हो वहाँ पे। उसके बाद में एक सूखा कपड़ा लीजिए, सूखा कपड़ा मारना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। अगर आपके पास में एक ब्लोअर है या फिर ड्रायर वगैरह है, तो उससे आप जो है प्रेशर से इस आ, सारे पानी को सुखा सकते हैं। अगर आपके पास में ड्रायर वगैरह नहीं है, ब्लोअर नहीं है, तो जैसे अभी मैं कपड़े का यूज़ कर रहा हूँ, ऐसे कपड़े का यूज़ आप कर सकते हैं। थोड़ी थोड़ी देर बाद, जैसे अभी मैं पोंछ रहा हूँ सारा, उसके बाद में कपड़े को निचोड़िए, निचोड़ने के बाद में फिर दोबारा साफ़ कीजिए, ठीक है। तो ये सुखाना बड़ा ज़रूरी है। पर याद रखने वाली यहाँ पे बात यह है कि सारा ये पार्ट होने के बाद में तुरंत आपको गाड़ी स्टार्ट नहीं करनी है। एटलीस्ट दो से तीन घंटे ये सारी चीज़ें सूखने देना, सूखने के बाद में ही स्टार्ट करना। उसका कारण ये है कि आप फुल प्रूफ श्योर हो जाओगे कि कोई भी पानी अभी जो है वहाँ पे बचा नहीं है और कोई भी इलेक्ट्रिकल शॉर्ट होने की संभावना बचेगी ही नहीं। हालांकि हमने कोई संभावना छोड़ी नहीं है, पर फिर भी थोड़ा बहुत डाउट भी अपने मन में नहीं रखना है, राइट। तो अभी जहाँ जहाँ मुझे स्पेस दिखाई देगा, जहाँ जहाँ पानी दिखाई देगा, वहाँ पे मुझे पानी साफ़ करना है। कपड़े से, सूखे कपड़े से अच्छी तरह इसको सुखाना है, ठीक है। क्योंकि अगर पानी जमा रह जाएगा ना, तो फिर अपनी क्लीनिंग का कोई मतलब नहीं रहेगा, ठीक है। पानी वहाँ पे जमा नहीं होने देना है। जो भी छोटे-छोटे स्पॉट्स हैं उन स्पॉट्स को आइडेंटिफाई करना है और वहाँ पे अच्छे से कपड़े से इसको साफ़ करना है, राइट।
एक चीज़ जो सबसे ज़रूरी मैं आपको बताना भूल गया वो ये है कि गर्म गाड़ी, बिल्कुल एकदम गर्म गाड़ी को कभी भी डायरेक्ट पानी से मत धोना। उसका मैंने खैर पहले भी आपको काफ़ी कारण बता रखे हैं, पर सबसे बड़ा जो कारण होता है वो ये होता है कि आपका जो इंजन गर्म होता है वो मेटल पार्ट है, एकदम आप पानी फेंक देंगे तो मेटल जो है कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ठीक है, सिकुड़ेगा और वहाँ पे आपके आ जाएंगे क्रैक। तो गाड़ी आपको तभी धोनी है जब आप जो है अपने इंजन से हाथ से टच करके उसको फील कर सकें, उसकी गर्मी को सहन कर सकें, ठीक है। वो एम्बिएंट टेम्परेचर होता है, उसी टेम्परेचर पे ही आपको गाड़ी पे पानी फेंकना है। गर्म इंजन पे कभी भी लाइफ में पानी मत फेंकना, उससे बहुत ही बड़ा नुकसान होता है, बहुत ज़बरदस्त नुकसान होता है और वो नुकसान आप बियर नहीं कर पाओगे, ठीक है। आपका जो हेड हो गया वो क्रैक हो सकता है, उसके बहुत बड़े चांसेस रहते हैं हेड के क्रैक होने के, राइट। तो फ्रेंड्स अभी आप देख रहे हैं इंजन मेरा एकदम मस्त चकाचक हो गया, चमक गया है। तो अभी मुझे करना ये है कि इसको अच्छे से सूखने देना है कम से कम दो तीन घंटे के लिए। उसके बाद में बैटरी लगानी है, बैटरी जोड़ के फिर हम गाड़ी स्टार्ट कर सकते हैं, राइट। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको इंजन क्लीनिंग की पसंद आई होगी। मेरे वीडियोस को लाइक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। बैटरी अभी मत लगाइएगा, थोड़ी वेट कर लीजिएगा, राइट। और मेरे चैनल को जो आपने सब्सक्राइब किया ना यार, उसके लिए तो बहुत बहुत धन्यवाद। आपको मैं अच्छी अच्छी वीडियोज़ लेके आता रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।